हे गाइस, ये वाला पार्ट इस सीरीज का लास्ट पार्ट होने वाला है, पर उससे पहले लेट्स रोल द इंट्रो। वो सस्पिशियस इंसान और कोई नहीं पर रॉबर्ट ही था। उसको ना ली मिंगशी के बारे में सब कुछ पता चल गया था। वो वी को फंसाना चाहता था, इसीलिए उसके पास एक प्लान भी था। तभी ही वो पास्ट से आए हुए एक इंसान को देखता है जो कि और कोई नहीं पर ली मिंगशी का बड़ा भाई ही था। फूबाओ सभी को सेट पर पानी दे रही थी तो वी वहाँ पर आ जाता है। वो कहता है कि तुम मुझे अवॉइड क्यों कर रही हो? तो फूबाओ कहती है कि मैं तो नहीं कर रही। वी अपने दोनों हाथों को फैला देता है। फूबाओ को लगता है कि शायद प्रेसिडेंट वी को भी पानी चाहिए, पर वी उसके हाथ पकड़ कर कहता है कि इसे तुम फील नहीं करती, मेरे हाथों का टेम्परेचर ली मिंगशी के हाथ से तो ज़्यादा ही है। फूबाओ अपना हाथ छुड़ाने लगती है तो वी वहाँ से चला जाता है। जीतेंगा कर फूबाओ से कहता है कि तुमने बॉस को रिजेक्ट कर दिया, इस वजह से कल वो पूरी रात रोए और उसकी आंखें सूज गई, इसी वजह से आज वो सेट पर चश्मा पहनकर आए हैं। फूबाओ जब आगे जाती है तो रास्ते में उसे रॉबर्ट और ली मिंगशी का बड़ा भाई मिल जाते हैं। रॉबर्ट ने अपना हुलिया चेंज किया हुआ होता है तो फूबाओ उसे नहीं पहचान पाती। वो ली मिंगशी के बड़े भाई को एक चॉकलेट खाने को देती है क्योंकि वो पानी लेने से मना कर रहा था। बाद में हमें इन दोनों की एक और डेट को दिखाया जाता है जहां पर फाइनली फूबाओ को पता चल जाता है कि ली मिंगशी की बॉडी अब धीरे धीरे गायब हो रही है। वो उसे ज़्यादा कुछ तो नहीं कहती पर उसे पूछ लेती है कि क्या तुम मेरे साथ रहने के लिए सीरियस हो? तो ली मिंगशी कहता है कि हाँ, तुमने मेरे बाल काट लिए हैं तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो तुम्हें लेनी ही होगी। फूबाओ पूछती है कि अगर तुम वापस नहीं जाते तो तुम्हारे ली स्टेट के लोगों का क्या होगा? ली मिंगशी कहता है कि मेरा बड़ा भाई अगर बदला लेना भूल जाए तो वो मुझसे भी एक अच्छा राजा बन सकता है। वैसे भी ये राजा बनना बहुत ही ज़्यादा थका देने वाला काम है, उसे तो बस सिर्फ चार घंटे ही आराम करने को मिलता है, पूरा दिन बस काम करते रहो। ली मिंगशी ने अपने बड़े भाई के बारे में फूबाओ को पहले ही सब कुछ बता दिया था। वो कहता है कि मेरे अंदर राजा बनने की और भी इच्छा नहीं है, मैं तो बस तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। अगर मैं ये तुमसे कहता हूँ कि मुझे तुम्हारे साथ रहना है तो बस मैं ये करके दिखाऊंगा। फिर ये दोनों किस करते हैं। अगले दिन सेट पर ली मिंगशी का बड़ा भाई जब ली मिंगशी को देख रहा था तो उसे पता चल जाता है कि ली मिंगशी और फूबाओ दोनों ही एक दूसरे से प्यार करते हैं। ली मिंगशी का बड़ा भाई तो ली मिंगशी को मारने जा रहा था, बट रॉबर्ट आकर उसे रोक देता है कि ऐसा मत करो, यहाँ पर मेरे पास एक ढांसू प्लान है। अकेले में फूबाओ सोच रही थी कि उसने ली मिंगशी से प्रॉमिस किया था कि वो उसे अपने ली स्टेट वापस भेज कर ही रहेगी। वो कहती है कि अगर मैं उसका नाम इस हैंडबुक में लिखती हूँ तो वो हमेशा हमेशा के लिए मुझसे दूर चला जाएगा। वो यही सोचकर ली मिंगशी का नाम उसमें नहीं लिखती। तभी ही क्रू का एक मेंबर आकर फूबाओ को एक चिट्ठी देकर चला जाता है। जब उस चिट्ठी को फूबाओ पढ़ती है तो वो थोड़ा शौक थी कि मुझे प्रेसिडेंट वी ने ऐसी खंडर जैसी जगह पर क्यों बुलाया होगा। वो तो प्रेसिडेंट वी का नाम लेकर बुला रही थी कि आप कहाँ हो, पर निकलता है रॉबर्ट। ली मिंगशी का बड़ा भाई भी वहीं पर ही था तो वो फूबाओ को पीछे से मारकर उसे बेहोश कर देता है। ली मिंगशी को थोड़ा अजीब लग रहा था कि ये फूबाओ आखिर में चली कहाँ गई होगी। वो फूबाओ को वी के पास भी ढूंढने को आता है। वी कहता है कि वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है तो तुम्हें नहीं पता कि वो कहाँ चली गई। तभी ही रॉबर्ट वी को एक वीडियो भेजता है और वी को पता चल जाता है कि रॉबर्ट ने फूबाओ को किडनैप कर लिया है। वो तो जल्दी से पुलिस को बुला लेता है उसी जगह पर और ली मिंगशी और वी दोनों ही उसी जगह के लिए निकल जाते हैं। ली मिंगशी का जो बड़ा भाई होता है शायद उसे राजगद्दी नहीं मिली, इसीलिए वो ली मिंगशी को मारना चाहता होगा। वो कहता है कि ली मिंगशी तो बहुत ही ज़्यादा लकी है, उसे देखो राज्य भी मिल गया और तुम भी मिल गई, पर मुझे तो कुछ भी नहीं मिला। रॉबर्ट कहता है कि तुम ये बकवास क्या कर रहे हो, जल्दी से मुझे वो हैंडबुक दे दो। फूबाओ कहती है कि ली मिंगशी कभी भी तुमसे फाइट नहीं करना चाहता, वो हमेशा तुम्हारा अच्छा ही सोचता है। उसने एक दिन मुझे बताया था कि वो नहीं पर तुम ही राजा बनने के लायक हो। तुमने परिवार को छोड़कर राजगद्दी और पावर को चुना, शायद इसी वजह से तुम ऐसे हो। यह सुनकर तो ली मिंगशी के बड़े भाई को आता है गुस्सा। वो कुछ करने जाता उससे पहले ही कहानी के दो हीरो की एंट्री हो जाती है, ली मिंगशी और वी की। वी कहता है कि लो एक और एशियंट बंदा आ गया, मैं फूबाओ को बचाता हूँ, तुम अपने बड़े भाई से लड़ो। वी जाता है और रॉबर्ट को बहलाने फुसलाने लगता है। मौका देखकर ही वो उसे मारने लगता है, पर रॉबर्ट वी पर भारी पड़ जाता है। इन दोनों भाइयों की तो अलग से ही लड़ाई चल रही थी। फूबाओ को बचाने के लिए ली मिंगशी अपने बड़े भाई के सामने झुक जाता है। उसका बड़ा भाई तो ली मिंगशी को बहुत ही बुरी तरीके से मार रहा होता है। फूबाओ ली मिंगशी से कह रही होती है कि तुम्हें मेरे लिए ये सब कुछ करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तभी ही वी उठकर रॉबर्ट को मारता है और फूबाओ वहाँ से बचकर निकल जाती है। ली मिंगशी का बड़ा भाई जब उसे मारने जा रहा था तो फूबाओ बीच में आ जाती है और हैंडबुक को दिखाकर कहती है कि मैं तुम दोनों का नाम लिखने के लिए तैयार हूँ। ली मिंगशी कहता है कि ऐसा मत करो। फूबाओ तो फिर भी हैंडबुक में कुछ लिखती है। वो ली मिंगशी से कहती है कि अगली बार जब तुम मुझे मिलोगे तो तुम पहले ये बताना कि तुम कौन हो। ली मिंगशी का भाई जब उस बुक को देखता है तो उसमें जो लिखा था वो पढ़कर वो गुस्सा होकर ली मिंगशी को मारने के लिए जाता है, पर मौका देखते ही ली मिंगशी उसके बड़े भाई को ही मार डालता है।
शायद उस हैंडबुक में ली मिंगशी का ही नाम लिखा होगा। ली मिंगशी फूबाओ को लास्ट बार आई लव यू बोलता है और कहता है कि मुझे माफ़ कर देना, मैं ज़्यादा तुम्हारे साथ नहीं रह सकता। इतना कहकर वो गायब हो जाता है। फूबाओ उसके जाने के बाद बहुत ही ज़्यादा रोती है। बाद में वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है। फिर हम ली स्टेट का सीन देखते हैं, जहाँ पर ली मिंगशी फूबाओ का नाम लेकर उठता है और उसका यूनुच कहता है कि महाराज, आप तीन दिन और तीन रात से ऐसे ही सोए हुए हैं। ली मिंगशी वहाँ से जाने की करता है तो यूनुच कहता है कि आप अभी पूरी तरीके से रिकवर नहीं हुए हैं तो आप ऐसे भागिए मत। ली मिंगशी कहता है कि मेरे कपड़े कहाँ हैं। यूनुच उसे उसके कपड़े दिखाता है। ली मिंगशी उन कपड़ों में से एक फ़ोटो को निकालता है जो कि फूबाओ और उसकी साथ वाली फ़ोटो थी। उस फोटो को देखकर ली मिंगशी अपने पुराने पलों को याद करता है और बहुत ही ज़्यादा दुखी नज़र आ रहा था। यहाँ पर फूबाओ भी जब घर में आती है तो उसे सिर्फ ली मिंगशी की ही याद आ रही थी। वो ली मिंगशी को याद कर रही थी, मानो कि ली मिंगशी उसके साथ ही हो, पर दूसरे पल ही वो गायब हो जाता है। इसी तरह से ली मिंगशी को याद करते हुए फूबाओ सो जाती है। जब उसकी नींद खुलती है तो वो वही दिन था जिस जिस दिन उसका बर्थडे था। सीतेंग आकर कहता है कि तुम ऐसे सोई हुई क्यों पड़ी हो, आज तुम्हारा बर्थडे है और ये क्या तुम्हारे हाथ में है, ये तो हैंडबुक है जो कि तुम्हारे नए प्रोजेक्ट में काम आने वाली है। फूबाओ जब बाहर जाती है तो उसके सारे कलीग्स उसे बर्थडे विश कर रहे थे केक लेकर। ली मिंगशी भी उसे बर्थडे विश करता है और कहता है कि मेरा नाम ली मिंगशी है और मैं नया एक्टर हूँ, तुमसे मिलकर खुशी हुई। फूबाओ तो उसे देखकर खुश हो जाती है। शायद फूबाओ को उसका असली गिफ्ट ली मिंगशी के तौर पर मिल ही गया। इसी के साथ ये वाला ड्रामा होता है यहीं पर ही ख़त्म। Don't forget to like, share and subscribe. Thanx för watching. Bye bye.